शाजहापुर जिले के खुदागंज बिलाग के ग्राम सारी नगला में मददाता सत्यापन में बड़ी लापरवाही आई सामने बियालो और प्रधान की मिली भगत से गाउं में रहने बाले दरजनों मददाताओं का नाम मददाता सूची से गायब जबकि मरतकों बाफरजी बोटरों के नाम नई सूची में हैं दरज ग्रामीडों ने बियालो और प्रधान पर धांदले बाजी का आरोप लगाते हुए एल्दियम से की कारवाही की मांग आपको बताते चलें कि शाजहापुर जिले के बलाग खुदागंज अंतरगत ग्राम सारी नगला में मददाता सूची के सत्यापन के दवरान गाउं में रहने बाले निवासियों के ही बोट कार दिये गए जबकि नई सूची में ऐसे तमाम नाम है जो गाउं के निवासी ही नहीं हैं इसके अलाबा मिर्तकों के नाम भी सूची से नहीं काटे गए हैं कुछ ग्रामीडों ने बताया कि हमारे गाउं में बियलो संगीता बाग ग्राम प्रधान कौशल सिंग की मिली भगत से लगबग 180 बोट कड़वा दिये गए हैं वहीं उन्होंने बताया कि नई सूची में ऐसे 60 नाम जोड़ दिये गए हैं जो पूरी तरह से फरजी हैं क्योंकि ये लोग गाउं के हैं ही नहीं और गाउं में निवास भी नहीं करते हैं दूसरी ओर जब बियलो संगीता से जानकारी ली तो उन्होंने बताया कि मुझे इस बात की कोई जानकारी नहीं है गुम रहा करते हुए उन्होंने बताया कि मैंने लगबग 150 नए बोट बनाए हैं हद तो तब हो गई जब उन्होंने कहा कि मेरे घर के भी दो बोट काड़ दिये गए हैं अब सबाल है कि क्या बाकई ये सच है अगर हां तो फिर जो बियलो अपने खुद के दो बोट ना बनवा पाई हो उसने पूरे गाउं में किस तरीके से सत्यापन किया होगा ये बड़ा ही गंभीर प्रश्ण है इससे साफ है कि नई मद्दाता सूची में बड़ा हेर फेर है उदर गिरामीडों ने इसकी शिकायत SDM तिलहर से की है और कारवाही की मांग की है आपकी क्या समस्याएं हैं? आपकी जाचा कैसे समस्याएं है आपके घर में कितने वोट हैं? हमारे घर में 10 वोट है ये बोटर लिश्ट है जो भी आई है नहीं बनके जो बोड बनाए है जो पुरानी लिश्ट थी उसमें नाम दे उनके जो नई लिश्ट है आई हैं उसमें उनके कोई भी नामी नहीं है मतलब लोग 30 साल चालीस साल थी यह रह रह रहे हैं मतलब परमानेंट यह रहने वाले उनके बोट नहीं है गहां के लोह का आरोप है कि बोट कटबा दिये गाए मेरे क्या कबज़ा है हमने dop सिर्थ नहीं गआ अपने काम किया है को बना गिया है कितने लग बन बन वाय तेजियान पहएं हमारे घर की गटै वह और घर के क्रुछे हैं इसमें मेरे क्या हम अपनी घर के थोरी कटवा दें क्या हमारे दो बोट कटे हुए